Okay, so we gonna start with one chapter which is cost sheet. Uh, before I start एक बार एक रिवाइज कर लेते हैं शॉर्टकट में और फिर हम आगे बढ़ेंगे because इसके कुछ एडवांस क्वेश्चन है और हर एग्जाम में आपको एक क्वेश्चन Cost Sheet का 10 मार्क का देखने ही मिलेगा। Okay, so let us revise. Okay, अब फॉर्मेट एक बार शॉर्टकट में तो यहाँ पे देखते जाना। सबसे पहली चीज फैक्ट्री में क्या आएगी? डायरेक्ट मटेरियल। उस मटेरियल के ऊपर कौन काम करेगा? वर्कर, तो डायरेक्ट लेबर। उसके अलावा कुछ अदर खर्चा है डायरेक्ट का तो उसको बोल देंगे डायरेक्ट एक्सपेंसेस। तो you can see ये प्लास्टिक मतलब मटेरियल लेबर, हाँ, तो direct material, direct labour, direct expense क्या आ जाएगा? प्राइम कॉस्ट। याद रहेगा इतना। ओके, वंस प्राइम कॉस्ट हो गया, फैक्ट्री के अंदर दूसरा भी खर्चा होता है क्या? हाँ, उसको क्या बोला जाएगा? Factory overhead. And then you will get one answer which is gross factory cost. अब आपका जो ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट आया है इसको लेके एक चीज है कि इसको ग्रॉस क्यों बोला गया है? फैक्ट्री में WIP का स्टॉक है which is yet to be adjusted, तो आप add opening stock of WIP less closing stock of WIP करोगे तो क्या मिल जाएगा? Factory cost. Factory हो गया। अच्छा, फैक्ट्री से अभी गुड्स कहां पे भेजना है? वेयर हाउस में। हमने लॉजिकली समझा था, लेकिन अगर याद रखना है तो, तो एक क्यू नाम का पर्सन रहेगा जो क्या करेगा? Wrap which is scrap and then you get your cost of production. But समझो, Q stands for quality control, R research and development, then A administration which is connected to production, then primary packing minus scrap. Okay, you will get your cost of production. Godown के अंदर प्रोडक्शन आ गया है, अब इसके अंदर से हम कुछ बेचेंगे तो add opening stock of finished goods less closing stock of finished goods, you will get cost of goods sold. Clear है? अच्छा, अभी जो गुड्स बेचेंगे, बेचते टाइम एक तो जनरल एडमिनिस्ट्रेशन और एक सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन, और टोटल अपना कॉस्ट ऑफ सेल्स आ जाएगा plus profit is equal to sales. इतना याद रहेगा। So it is 1 minute revision. एक बार वापस एकदम शॉर्टकट में सबसे पहले बोलो क्या आएगा? Direct material, direct labour, direct expenses, prime cost, factory overhead, gross factory cost, add less WIP, factory cost. फिर इधर से क्यूरैप माइनस स्क्रैप, इससे क्या मिलेगा आपको? Net factory cost. अब, अब नहीं सॉरी, इससे मिलेगा cost of production, add opening stock of finish goods, closing stock of finish goods, COGS, और बेचते टाइम दो थे administration, selling and distribution. Total cost that is cost of sales plus profit is equal to sales. यहां तक क्लियर है? अभी कहां पे क्या क्या आएगा वो हमें देखना है। कहां पे क्या क्या आएगा मतलब सबसे पहली चीज डायरेक्ट मटेरियल में कौन सी चीज आएंगी, डायरेक्ट लेबर में कौन सा और डायरेक्ट एक्सपेंस में कौन सा, एक एक करके देखेंगे। मॉड्यूल में एडिशनल चीजें भी है, हमने क्वेश्चंस किए थे वो बेसिक थे, लेकिन उसमें और भी कुछ चीजें आती है तो हमें कुछ एडिशनल क्वेश्चंस करने। सुनो, when I से डायरेक्ट मटेरियल, इसका वैसे दूसरा नाम क्या है? रॉ मटेरियल कंज्यूम। इसका फॉर्मेट है ओपनिंग प्लस परचेज प्लस अगर एक्सपेंसेस ऑन परचेज है तो minus closing raw material consumed. याद रहेगा इतना? ओके, now अभी Cost Sheet के अंदर देखना और क्या-क्या चीजें आएँगी, हम एक एक करके देखते जाते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ, अ, मटेरियल से कनेक्टेड, तो याद रखना नॉर्मल फॉर्मेट हमने समझा है ओपनिंग प्लस परचेस और खरीदते टाइम का कोई खर्चा है वो भी ऐड कर दो, minus closing, you will get raw material consume. अभी एक स्क्रैप को लेके पॉइंट याद रखना, दो तरह के स्क्रैप हो सकते हैं। एक स्क्रैप ड्यूरिंग प्रोडक्शन, जब प्रोडक्शन हो रहा है और गोडाउन में रखे रखे भी गुड्स खराब हो सकते हैं, that is scrap of material. Material ही पड़ा हुआ था और पड़े पड़े खराब हो गया वहाँ पे। तो नाउ अगर आपको इतना ही याद रखना है, नॉर्मली खाली स्क्रैप वर्ड लिखा मतलब क्यूरैप माइनस स्क्रैप, वो वाला स्क्रैप। लेकिन अगर स्क्रैप ऑफ और आगे मटेरियल वर्ड दिख रहा है, मतलब ये आरएमसी में से लेस करने का स्पेसिफिकली रॉ मटेरियल का स्क्रैप है। क्लियर है? स्क्रैप ऑफ मटेरियल बोला मतलब रॉ मटेरियल कंज्यूम में से लेस होगा। ओके, इट मींस आपका फॉर्मेट में एक चीज और आ जाएगी, opening plus purchase plus expenses at the time of purchase minus closing minus क्या हो जाएगा, स्क्रैप। अच्छा sir, expenses at the time of purchase में क्या है, जब आप गुड्स खरीदोगे तो उसका ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा देना पड़ेगा लाने का, उसके बाद क्या करना पड़ेगा, उसका इंश्योरेंस का पैसा, शायद, अ, ट्रांजिट का, मतलब जो इंश्योरेंस निकालना पड़ता है वो पैसा देना पड़ेगा, मतलब ट्रांसपोर्टेशन आएगा, अ, we can say that insurance आएगा, उसके अलावा कुछ टैक्सेस देने पड़ेंगे। लेकिन जीएसटी वाला कौन सा आएगा हमेशा, टैक्सेस जो भी है नॉन रिफंडेबल, बिकॉज अगर उसका ITC not available, input tax credit या तो क्रेडिट नॉट अवेलेबल वाला ही आएगा। ओके, Module में है ये, प्लीज ध्यान रखना, इस पे से क्वेश्चंस आएँगे, इसलिए I am saying this. Okay, pay attention. Cost of material, एक फ्रेट इनवर्ड आएगा। अच्छा, फ्रेट इनवर्ड की जगह पे अगर क्वेश्चन में फ्रेट आउटवर्ड बोला गया है, where will you write down selling and distribution. Freight outward मतलब गुड्स को बेचते टाइम पे, मतलब सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन, याद रहेगा। ओके, देन इंश्योरेंस, तो ये गुड्स लाते टाइम मैंने मटेरियल खरीदा, उसको लाने का खर्चा ट्रांसपोर्टेशन, उसका इंश्योरेंस निकालना ट्रांजिट का वो, और अगर ट्रेड डिस्काउंट दिया तो क्या करने का, माइनस। और टैक्सेस तभी लोगे अगर क्या अवेलेबल नहीं है, क्रेडिट अवेलेबल नहीं है, रिफंड अवेलेबल नहीं है। क्लियर है यहाँ तक? कभी-कभी एक इनडायरेक्टली आपको चीजें दी जाएँगी। इनडायरेक्टली मतलब ऐसा लिखा रहेगा कि हम जीएसटी में आरसीएम का, या तो कंपोजिट स्कीम सुना है, तो अगर हम कंपोजिट स्कीम में होते हैं तो हम जो भी टैक्स पे करते हैं उसका आईटीसी मिलता है नहीं। तो याद रखना अगर कभी भी बोला गया है कि हम जो है वो कौन है, कंपोजिट स्कीम है, मतलब हमारे लिए अगर जीएसटी के बारे में कुछ नहीं बोला मतलब ITC is not avail-, not available ना, कंपोजिट।
कुछ नहीं बोला तो।
I am saying मैं कंपोजिट स्कीम में हूँ।
हाँ, तो then not
एक सेकेंड, हाँ, अरे तो मैं वही बोल रहा हूँ, अगर खाली लिखा है तुझे ये पता है, लेकिन अगर किसी नॉर्मल पर्सन को पता है कि कंपोजिट स्कीम में आईटीसी अवेलेबल होता है कि नहीं होता, नहीं पता ना, वो प्रोविजन पता होना चाहिए। वैसे तो सभी पता है मेरे हिसाब से तुम लोगों को, I am saying अगर मैं कंपोजिट स्कीम में हूं तो मैं जो जीएसटी पे करता हूं, खाली इतना ही लिखा है, जीएसटी पेड कुछ भी नहीं लिखा, तो कंपोजिट स्कीम वर्ड लिखा है मतलब क्रेडिट इज नॉट अवेलेबल। ये आपको पता है, बट एक बार मैंने क्लैरिफिकेशन के लिए बता दिया जीएसटी पेड के बाद। ओके, नाउ अंडरस्टैंड दिस। तो क्या ना इसे डायरेक्ट मटेरियल वाला पार्ट हो गया, इतने स्पीड में रखते हैं, थोड़ा स्लो कर रहा है, बराबर जा रहा है। डायरेक्ट लेबर, डायरेक्ट लेबर मतलब सर मटेरियल के मशीन के अंदर मटेरियल जा रहा है, वो वाला खर्चा तो सारा ले लिया, लेकिन वो इनपुट करने के लिए कौन है? वर्कर। उस वर्कर को जो भी पैसा दोगे वो क्या रहेगा? डायरेक्ट लेबर। सर क्या क्या आएगा देख लीजिए, उसको आप सैलरी दोगे, यस, उसको आप अलाउंसेस कुछ may be whatever travelling allowances या जो भी आप, या फिर कुछ इंसेंटिव्स दोगे, जो पैसा वर्कर को दिया वो डायरेक्ट लेबर में आएगा, भले as a salary, as a allowance, as a incentive, as a over time काम किया वो, एज अ बोनस या एक्स ग्रेशिया जिसको बोला जाएगा, बोनस कोई अलग नाम से कभी बोला जाएगा एक्स ग्रेशिया करके, मे बी शायद टैक्सेशन में भी सुना होगा, नहीं सुना तो यहाँ पे एक बार मैं बता देता हूं। तो लेबर से कनेक्टेड चाहिए तो इसका ना एंड में मैं ऐसा समरी बना के दूंगा इसी चीज को लिख के मैं, कि मटेरियल में ये आता है, लेबर में आता है, बट अभी सुनते जाना मटेरियल में क्या आएगा, क्योंकि हम जब क्वेश्चन करेंगे I need answer from your side कि हाँ ये इधर आएगा। तो वर्कर को जो भी दिया, वेजेस दिया, इंसेंटिव दिया, बोनस दिया, जो भी दिया वर्कर को। अच्छा ये भी हो सकता है कंट्रीब्यूशन हमने पीएफ में किया, ईएसआई में किया, वो भी वर्कर के लिए ही खर्चा किया है। देखो आगे, अच्छा और कौन सा कंट्रीब्यूशन आएगा? एम्प्लॉयर। आप समझो, let us say you are employee, I give you ten thousand, उस दस हजार में से आपने कुछ कंट्रीब्यूट किया तो वो मेरा खर्चा नहीं है, मैंने दस हजार दे दिया, मैंने रिकॉर्ड कर लिया। I give you ten thousand का सैलरी, मैंने दस हजार का खर्चा रिकॉर्ड किया, उसमें से एज अ एम्प्लॉय आपने दो हजार कंट्रीब्यूट किया, मेरे लिए खर्चा हो गया क्या? नहीं, वो तो ऑलरेडी दस हजार रिकॉर्डेड है, लेकिन जितना आपने दो हजार किया, employer should contribute same amount, तो एज एन एम्प्लॉयर मुझे और दो हजार वो कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा। ये आपने लेबर में भी वैसे किया, याद आएगा कौन सा कंट्रीब्यूशन हमेशा लेना है? एम्प्लॉयर्स कंट्रीब्यूशन, क्योंकि कभी-कभी चीजें ट्विस्ट करते हैं, बोलेंगे टोटल कंट्रीब्यूशन टेन परसेंट है and six percent is contributed by employee, तो I will take four percent contribution as an employer जो मैं दे रहा हूं। क्लियर है? अच्छा, then any other benefit which is given to employee, medical का कुछ बिल, लीव विद पे या फिर सब, अ, फूड का कुछ कूपन्स या लीव ट्रैवल, जो भी आपने retirement benefit, gratuity, pension, whatever you pay to the employee, that will come under that category which is आपका ये, अ, लेबर वाला पार्ट। तो दो चीजें क्लियर होनी चाहिए, एक मटेरियल और दूसरा क्या, लेबर। अभी सुनो, खाली स्क्रैप बोला है, कहां पे आएगा? क्यूरैप minus scrap, scrap of material RMC में से लेस होगा, याद रहेगा इतना, डन। बोलो,
अगर ऐसा दिया eight percent is of the salary wages is contributed in the ये प्रोविडेंट फंड, तो हाँ, तो फिर eight percent employ
इक्वल दोनों भी करते हैं, eight percent employ भी करता है, एट परसेंट एम्प्लॉयर भी करता है, उसको फोर फोर नहीं करने का।
four four नहीं करना
इतना लिखा है कंट्रीब्यूशन is eight percent और नीचे एक लाइन लिखा है कि जितने एम्प्लॉय करता है उतना एम्प्लॉयर भी करता है, तो एम्प्लॉय भी एट परसेंट करता है, एम्प्लॉयर भी एट परसेंट करता है।
eight percent
एट का फोर फोर नहीं करने का, एट दोनों दोनों करेंगे। देयर इज वन क्वेश्चन वैसा है कंफ्यूजिंग, याद रहेगा ऐसा। खाली एट परसेंट लिखा है कि कंट्रीब्यूशन और नीचे लिखा है दोनों सेम अमाउंट करते हैं, मतलब दोनों आठ आठ करते हैं वैसा। डन। अभी आते हैं डायरेक्ट एक्सपेंस, जो हमारे रेगुलर लेक्चर में अनटच था बिकॉज कोई क्वेश्चन नहीं था, but when we do this advance questions वहाँ पे बहुत सारी चीजें आएंगी इसको कनेक्टेड। मैंने अभी तक फैक्ट्री के अंदर वो मशीन के अंदर जो मटेरियल जाएगा उसकी बात कर ली, उसके ऊपर जो पर्सन काम करेगा लेबर की बात कर ली, उसके अलावा जो डायरेक्ट खर्चा होगा वो इधर आएगा। अच्छा, वेरिएबल कॉस्ट समझ में आता है, जो प्रोडक्शन के साथ बढ़ता है वैसा वाला। तो देखो इसमें क्या क्या आएगा। अब सर ये मशीन के अंदर मटेरियल तो जा रहा है, इसकी बात हो गई, ये वर्कर उसको इनपुट कर रहा है, लेकिन मशीन चलेगी तो सर रेंट, सॉरी उसका इलेक्ट्रिसिटी का बिल वगैरह आएगा, और मशीन डीजल वगैरह कंज्यूम करेगा तो power and fuel we can say, तो उसको बोलते हैं कॉस्ट ऑफ यूटिलिटीज। ये कहां पे आएगा आपका डायरेक्ट एक्सपेंस में, मतलब जब जब प्रोडक्शन एक्टिविटी होगी तब तब मटेरियल का खर्चा होगा, ये डायरेक्टली कनेक्टेड है, जब ये होगा तो ये खर्चा होगा। So as you start producing material लगेगा, as you start producing labour का खर्चा होगा, तभी पावर का खर्चा होगा।
Yes.
तो अपन का जो फिक्स ओवरहेड्स और एबीसी Costing है उसमें हम लोग एलोकेट करते हैं कुछ खर्चा, उसमें भी फिक्स्ड ओवरहेड्स में भी आता है, तो ऐसा कुछ आपके पास डिस्टिंक्शन है कि
नहीं, एज सच यहाँ पे we just need to remember this list. अगर क्वेश्चन में आएगा इसमें ऐसा it will be direct expense, otherwise it will be factory overhead. For हाँ, for us we just have to remember, मैं एक करके एक्सप्लेन करता हूं कि पावर वाला जो है वो because it is directly connected, I will say एक रॉयल्टी होता है। रॉयल्टी मतलब हमने किसी से कुछ टेक्नोलॉजी लिया तो उसके ब्रांड नेम या जो भी नॉलेज उसने शेयर किया हमको, या तो ऑथर से अगर हमने कंटेंट लिया तो एज अ पब्लिशर अपने को उसको पैसा देना पड़ेगा। अगेन रॉयल्टी को लेके बहुत सारे पॉइंट है। Royalty can be paid based on production, based on sales और बेस्ड ऑन फिक्स अमाउंट वगैरह भी रहेगा। हम यहाँ पे मानते हैं it is always based on production. मैंने आपसे कुछ टेक्निकल नॉलेज लिया है, मैं आपको बोलता हूँ एक यूनिट बनाने का मैं आपको दस रुपया रॉयल्टी दूंगा, तो जब जब मैं एक यूनिट बनाऊंगा मटेरियल लगेगा, लेबर लगेगा, पावर लगेगा, वो आ गया डायरेक्ट में, और आपको रॉयल्टी देना पड़ेगा, वो भी डायरेक्ट में आ जाएगा। आपको एक लिस्ट ही याद रखनी है कॉस्ट ऑफ यूटिलिटी, जिसमें पावर, डीजल जो भी खर्चा है वो आ जाएगा। दूसरा क्या आ जाएगा डायरेक्ट एक्सपेंस में आपका royalty. Clear with this? Okay. Now और क्या क्या चीजें लगेंगी, कभी कभी अभी देख लेना, अगेन अदर नेम से कभी बोला जाएगा fee for technical assistant and know how, कुछ तो नॉलेज मैंने लिया उसके बदले में मैंने जो पैसा दिया fee, it is as good as royalty. तो स्टिल अगर अलग नाम से आए कि मैंने कुछ टेक्निकल नॉलेज कहीं से लिया है उस प्रोडक्ट को बनाने के लिए और थोड़ा ज्यादा पैसा उसके मतलब पैसा देना पड़ा एक्स्ट्रा नॉलेज का, तो वो क्या हो गया आपका डायरेक्ट एक्सपेंस में आ जाएगा। At the end we will have to remember this list. जितने भी क्वेश्चन हम आगे आरटीपी एमटीपी के करेंगे उसमें ये लिस्ट में से कुछ भी रहा वो डायरेक्ट एक्सपेंस में जाएगा। दिस इज, इतना ही अपने को याद रखना है। दूसरा, कभी-कभी है ना कोई प्रोडक्ट बनाने के लिए एक स्पेसिफिक इक्विपमेंट लगता है। मैं नॉर्मल प्रोडक्शन करता हूं, कोई कस्टमर का स्पेसिफिक डिमांड, ये कस्टमाइजेशन है कि मेरे को ये ऐसा कुछ करके चाहिए, तो अलग से एक मशीनरी खरीदना पड़ा उसके काम के लिए। तो अगर एक स्पेसिफिक मशीनरी खरीदा तो उसके हायर चार्जेस, खरीदा नहीं भाड़े पे लिया, या तो वो स्पेसिफिक सॉफ्टवेयर हमने खरीद ही लिया, या तो you took it on rent that software और मशीनरी, और आपने खरीद लिया तो उसका खर्चा कोई स्पेसिफिक, मतलब वो एक स्पेसिफिक प्रोडक्शन के लिए हो रहा है, अदरवाइज नहीं लगता। Normally like you do something clothing वगैरह का बनाते हो, कोई बोलता है एम्ब्रॉयडरी करके या फिर ये लोगो प्रिंट करवा के, तो हमने अलग से उसका टेक्निकल असिस्टेंट लिया वो पैसा, और एक मशीनरी खरीद लिया वो पैसा, वो सारा आ जाएगा डायरेक्ट एक्सपेंस में, आप बोल दोगे।
तो पूरा मशीन का कॉस्ट आएगा या फिर उसका डेप्रिसिएशन?
डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन नहीं नहीं, अगर भाड़े पे लिया है तो उसका रेंट आ जाएगा।
कॉस्ट थोड़ी आएगा।
स्पेसिफिक मशीनरी का जो नॉर्मल प्रोडक्शन होता है उसकी बात नहीं कर रहा हूं, स्पेसिफिक जो मशीनरी ली है। Okay, then any other expenses word लिखा गया। एक चीज और, cost of, uh, moulds and patterns और पेटेंट्स। कॉस्ट ऑफ मोल्ड मतलब किसी पर्सन ने बोला ये ऐसे डिजाइन का पेन बना के चाहिए, तो उसके लिए हम लोग को मोल्ड बनाना पड़ा, मतलब वो जो उसका शेप ले लेता है वैसा, तो वो उसने बोला ऐसा डिजाइन का चाहिए तो बनाना पड़ा, वो नहीं बोला तो नहीं बनाना पड़ता। तो again it is directly connected with the product, नहीं तो वो मोल्ड नहीं बनाना पड़ता, तो मोल्ड का खर्चा रहेगा, या फिर उसका स्पेसिफिक डिजाइनिंग का खर्चा, उसके लिए स्पेसिफिक वो डिजाइनिंग करनी पड़ी। वो एक नटशेल में याद रख लेते हैं क्या क्या आएगा, देख लेना। मशीन चलेगा I will say, तो क्या लगेगा, पावर एंड फ्यूल, वो बाद में मशीन चलेगा और उससे प्रोडक्शन होगा तो क्या देना पड़ेगा, रॉयल्टी। रॉयल्टी को हम लोग क्या बोल देंगे, फीस बोल देंगे, टेक्निकल नो के लिए जो दिया है। ओके, उसके बाद ये जब मशीन चलेगा प्रोडक्शन बनेगा, लेकिन उसके लिए कुछ स्पेसिफिक इक्विपमेंट लाना पड़ेगा, वो वाला खर्चा। और वो स्पेसिफिक इक्विपमेंट मतलब आप मोल्ड एंड डाई भी बोल सकते हो, एक इक्विपमेंट लाना पड़ा, उसके अंदर एक मोल्ड फिट करना पड़ा और वो प्रोडक्ट का डिजाइन बनाना पड़ा। तो देखो एक स्पेसिफिक इक्विपमेंट लाना पड़ा, उसका हायर चार्जेस या तो उसका कॉस्ट, फिर उसके ऊपर, आ, ये करना पड़ा, ये मोल्ड फिट करना पड़ा, उस मोल्ड का क्या करना पड़ा, डिजाइनिंग या फिर प्रोडक्ट का डिजाइनिंग करना पड़ा। So these will be direct expenses. इसको या तो याद रख सकते हो या तो I will make a shortcut जिससे आप याद रखो, ऐसा कोई डायग्रामेटिक बना के दे दूंगा तो इजी रहेगा, याद रहेगा। क्या क्या हो गया, direct material, direct labour, direct expense. Okay, इसके बाद तीन हेड्स मेन आते हैं, factory, office and selling and distribution. ये थोड़ा कंपैरेटिवली इजी रहेगा। कन-, मैं बताता हूं, जैसे मैं एक सिंपल बोल देता हूं, factory overhead, uh, office and selling and distribution. If I tell you कि सर, uh, यहां पे और depreciation on plant and machinery, factory overhead because machinery is there in, we can say कहां पे होती है आपकी, फैक्ट्री में होती है। डेप्रिसिएशन ऑन डिलीवरी वैन, Selling and distribution, because delivery van is used to sell the product. Depreciation on computer, office and administration, because generally office मतलब कंप्यूटर ऑफिस में यूज होता है generally.
Office
Depreciation on laptop, again office and administration.
Office
थोड़ा समझ में आता है वैसा, तो ये थोड़ा पता चल जाएगा आपको इजीली कौन सा फैक्ट्री का है। एक दो जगह पे दिक्कत आएगी, we will see while doing the questions. Now understand. अच्छा, कुछ और भी चीज है जो आपको याद रखनी है। एक है pollution control equipment, let us से उसका depreciation. What is pollution control equipment? तो जो अच्छा पोल्यूशन होता कहां पे होगा मोस्टली? सेल्स डिपार्टमेंट, ऑफिस की फैक्ट्री, फैक्ट्री जहां पे प्रोडक्शन होता है, तो जहां पे पोल्यूशन हो रहा है, पोल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए what ever you can say, या तो हम केमिकल वगैरह कुछ जो छोड़ते हैं वो, या तो जो भी धुआं वगैरह that carbon monoxide या what ever you से, तो उसके लिए कुछ अपन वो चिमनी लगाते हैं, we can say that is also one pollution control equipment. और सम फिल्टर्स वगैरह हमने लगाए हैं। तो ये कहाँ पे इंस्टॉल किए गए हैं? फैक्ट्री में। तो ये खर्चा कहाँ पे जाना चाहिए? फैक्ट्री ओवरहेड। तो याद रखो पोल्यूशन कंट्रोल इक्विपमेंट बोला मतलब वो खर्चा कहाँ पे जाएगा? फैक्ट्री ओवरहेड में जाएगा। ये याद रखना, कभी नया वर्ड आ गया तो सब पता होना चाहिए कि ये क्या है, ये फैक्ट्री में लगेगा। सोचने का ये कहाँ पे लगेगा पोल्यूशन कंट्रोल, पोल्यूशन फैक्ट्री में होता है तो फैक्ट्री ओवरहेड वैसा। तो अच्छा ये एक हो गया। दूसरा चीज, अब हमारे पास जो भी चीजें और भी चीजें लिखी गई है यहाँ पे, pollution control, tool room, engineering and maintenance, दूसरी सारी चीजें, मतलब फैक्ट्री में जो मशीन है उसके मेंटेनेंस के लिए कुछ चीजें, या फिर टूल्स वगैरह सारे छोटे मोटे नट बोल्ट या जो भी रखे गए वो रूम, उसके लिए जो खर्चा है वो। अच्छा एक चीज और है, cost of jigs, fixtures and tooling, जो छोटे मोटे टूल्स लगते हैं उसका खर्चा भी आप कहां पे लिख दोगे? फैक्ट्री। और अगर कॉस्ट ऑफ मोल्ड रहा ना, खाली कॉस्ट ऑफ मोल्ड पैटर्न जो प्रोडक्ट के डिजाइन स्पेसिफिक स्पेसिफिक हुआ, तो वो वहां पे जाएगा आपका डायरेक्ट। अदरवाइज जो दूसरी छोटी मोटी चीजें रखते हैं, नट्स बोल्ट्स या फिर jigs, fixtures, whatever you से, छोटे मोटे पार्ट्स, वो वाला। ओके, इंश्योरेंस ये समझ में आता है। अच्छा ड्राइंग एंड डिजाइनिंग प्लीज याद रखना, ड्राइंग एंड डिजाइनिंग मतलब नॉर्मली जो हम प्रोडक्ट बनाते हैं उसका डिजाइन बनाने का खर्चा एक डिपार्टमेंट अपॉइंट किया गया जो डिजाइन वगैरह नॉर्मली बनाता है, जो भी हम प्रोडक्ट बनाते हैं। लेकिन कोई कस्टमर स्पेसिफिकली आके बोलता है उसके लिए स्पेसिफिक डिजाइन बनाना पड़ा और उसका खर्चा अलग आता है, तो डायरेक्ट एक्सपेंस। मतलब वर्ड अगर स्पेसिफिक ड्राइंग रहेगा तो डायरेक्ट एक्सपेंस, याद रखिए इसमें थोड़ा सा ये हो सकता है। लेकिन नॉर्मल ड्राइंग एंड डिजाइनिंग जो होती है वो कहां पे आएगी? आपकी फैक्ट्री ओवरहेड। लेकिन स्पेसिफिकली एक डिजाइन बनाना पड़ा, उसके लिए कुछ पैसा देना पड़ा, like when I say depreciation on plant and machinery, factory overhead. लेकिन we can say तो higher charges of plant and machinery, factory overhead. लेकिन higher charges of specific equipment कोई प्रोडक्ट के लिए स्पेसिफिकली लाना पड़ा तो वो आपका डायरेक्ट एक्सपेंस। जहां पे वर्ड एक स्पेसिफिक वर्ड आ गया या तो समझ जाना, जहां पे वर्ड स्पेसिफिक आ गया वो कौन सा रहेगा आपका डायरेक्ट एक्सपेंस। वो स्पेसिफिकली प्रोडक्ट के लिए लाया गया है, कुछ एक स्पेसिफिक प्रोडक्ट जो बनाना है उसके लिए। थोड़ा थोड़ा क्लियर होगा यहाँ पे। ओके, फिर ये नॉर्मली रिपेयर्स आपके लीज का रेंट हो, ये सारी चीज आपके फैक्ट्री। एक और एक वर्ड याद रख देना आपका स्टोर्स एंड स्पेयर्स। तो फैक्ट्री में जितने भी दूसरे लाइक ऑयल, ग्रीस या देखो एक होता है डायरेक्ट मटेरियल, एक होता है इनडायरेक्ट मटेरियल। ध्यान से सुनना, because when we start the question you should get, हाँ सर ने ये बोला था ये इधर आता है, इसलिए ध्यान से सुनना, बिकॉज एग्जाम में क्या होगा, Cost Sheet का फॉर्मेट तो आपको याद होगा। लकीली अगर सारे एक्सपेंसेस इजी आ गए तो ठीक है, लेकिन कभी अगर घुमाया फिराया तो यू शुड नो, और एक भी गलत किया तो उसका एक हाथ दो मार्क कट सकता है। तो आपको क्लासिफिकेशन याद होना जरूरी है। इफ पॉसिबल और it, it is possible I will provide you the list also कि इसके अंदर ये ये आते हैं जो यहाँ पे दिए ही गए, बट थोड़ा इजी फॉर्मेट में बना के, बट अभी ध्यान से सुनो पहले, तो वो पढ़ोगे तभी इजी लगेगा ऐसा। Okay, uh, when I say this, uh, direct expense, sorry, direct material, indirect material, दोनों में डिफरेंस क्या होता है तो ध्यान से समझना। मैं प्रोडक्ट बना रहा हूं, समझो मैं ये पेन बनाता हूं, इसके लिए प्लास्टिक लगता है, इंक लगता है, तो प्लास्टिक और इंक जो ये लगता है ये कौन सा होगा?
डायरेक्ट
डायरेक्ट मटेरियल। लेकिन सर ये जिस मशीन से बनता है उसका ऑयलिंग ग्रीसिंग करना पड़ता है, वो भी एक मटेरियल है, but that is not forming part of your product, तो it is indirect material which is stores and consume. तो वो कहां पे आता है आपका? फैक्ट्री ओवरहेड में आएगा। स्टोर्स जो दूसरे छोटे मोटे दूसरी चीजें हैं अदर देन प्लास्टिक इंक, जो मतलब जो प्रोडक्ट के अंदर नहीं जा रहे लेकिन मटेरियल तो है वो भी, तो stores and, uh, we can say that, uh, spares, जो भी छोटे मोटे पार्ट्स वगैरह वी कैन से। क्लियर है ये? ओके, नाउ ये काफी इजी है। uh, यहाँ पे, uh, I don't think there will be any problem. Packing की दो चीजें होती है, primary packing, secondary packing. When I say it is a primary packing, ये क्यूर है आपका जो एक पैकिंग था वो आ जाएगा। If it is a secondary packing it is selling and distribution, because ये गुड्स को बेचते टाइम, हेलो एक एक चीज ध्यान से सुनो, या तो मैं आई होप फटाफट बोल रहा हूं बट जा रहा है दिमाग में, बिकॉज या नाउ यहां पे अगर बाद में मैं बोलूं एडमिनिस्ट्रेशन, ये नॉर्मल है, अकाउंटेंट हो गया, सेक्रेटरी, डायरेक्टर, ये सारे नॉर्मली कहां पे होते हैं? ऑफिस। एडमिन स्टाफ या अकाउंटेंट या डायरेक्टर या सेक्रेटरी, ये जो भी दिखेगा नॉर्मली बिल्डिंग बोला, फर्नीचर बोला, ये सब ऑफिस वाला हो जाएगा। ओके, तो ये सब का मतलब ये rates of office, office word दिखेगा जहां पे भी। प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी बोला तो ये इनडायरेक्ट मटेरियल कहाँ का है? आपका ऑफिस का है, office and administration. Legal charges, audit fees, मतलब जो एक जनरल दिखेगा ना वो ऑफिस वाला हो जाएगा वैसा। या तो स्पेसिफिकली प्रोडक्शन से कनेक्शन बन रहा है तो प्रोडक्शन फैक्ट्री ओवरहेड में डाल दो, सेल्स से बन रहा है तो सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में। क्लियर है यहां तक?
Yes.
ओके, नाउ अंडरस्टैंड दिस। तो ये वाला पार्ट होने के बाद ये डायरेक्टर का सिटिंग फी, रेम्यूनरेशन, ये सारी चीजें आपकी कहां पे आ जाएगी? ऑफिस में। ओके, देन सेलिंग ओवरहेड की अगर बात की जाए तो ये जो सेल्स डिपार्टमेंट है उससे कनेक्टेड खर्चा रहेगा, और आपका ये डिस-, ये सेकेंडरी पैकिंग मतलब आपका सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में आ जाएगा। ओके, ये अच्छा कॉस्ट ऑफ अगर ऐसा लिखा है cost of maintenance of website, Selling and distribution, selling and distribution, because website is used to sell the product, in order to sell the product. तो याद रखना अगर वेबसाइट का खर्चा बोला है तो वो कहां पे आएगा? Selling and distribution. That is something that you need to remember. जैसे देखो यहाँ पे लिखा रहेगा website for online sales, advertisement, maintenance, ये सारा सेलिंग का पार्ट रहेगा। थोड़ा आपको सोचना होगा, maybe you will be able to identify ये फैक्ट्री से कनेक्टेड है, ये सेल्स से कनेक्टेड है करके। Okay, so this is a revision. अभी जिसमें और भी कुछ चीज है, खाली एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड ये वर्ड लिख के दिया गया है, तो दो ऑप्शंस है, या तो आपको इसको मानना है क्यूरैप वाला जो रिलेटेड टू प्रोडक्शन वाला है, तो जनरल वाला जो सेलिंग के साथ आएगा, तो if only administration is written तो it is general, if it is related to production they will specify, if nothing is mentioned it is general.
general
अच्छा, रिलेटेड टू प्रोडक्शन है तो या तो they will specify या तो they will give you hint. Sir hint कैसे देंगे? वो बोलेंगे factory overhead is 10% of factory cost, sorry office overhead, मैं ये बोल रहा हूं ऑफिस ओवरहेड, और उसके आगे लिखा है it is 10% of factory cost. इससे क्या समझ में आता है कि ये हाँ क्यूरैप वाला, because 10% ऑफ फैक्ट्री कॉस्ट मतलब ये किससे कनेक्टेड है?
ये तो क्यू रैप स्क्रैप का है वो।
प्रोडक्शन से। Either they will write related to production और they will give you the hint कि ये फैक्ट्री कॉस्ट पे डिपेंडेंट है, मतलब वो क्यूरैप वाला है, एडमिनिस्ट्रेशन रिलेटेड टू प्रोडक्शन। थोड़ा याद रहेगा ऐसा थोड़ा, ठीक है, done.
यस।
Now so this is a short revision in around approximately 20-22 minutes की हमने जो भी किया था उसका। अब हम एक एक करके क्वेश्चंस करेंगे। Okay, this question is a recent question which came in RTP November 22, और अभी एग्जाम में नहीं पूछा तो you may never know, RTP में से बहुत बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो एक बार हम कर लेते हैं, ध्यान से देखते जाना कौन सी चीज कहाँ पे आएगी। ओके, सबसे पहली चीज रॉ मटेरियल का लिखा गया है, एक बार देख लेते हैं। ओपनिंग है, परचेस है, क्लोजिंग है। आई होप यू अंडरस्टैंड, ये पूरा चीज ही रॉ मटेरियल कंज्यूम में आ जाएगा। आपके पास बस कैल्सी होना चाहिए, as and when I tell you कि ये चीजें कैलकुलेट करो, you should have that with you. लिखने का काम कम रहेगा, लेकिन कैल्सी पे एटलीस्ट आंसर निकालो, वो ध्यान बना रहेगा आपका। डब्ल्यूआईपी का स्टॉक है, डब्ल्यूआईपी का स्टॉक किधर एडजस्ट होता है आपका, आप ओपनिंग क्लोजिंग बाद में एडजस्ट करोगे ग्रॉस फैक्ट्री से नेट फैक्ट्री करने के लिए। अच्छा सुनो, एक एक करके देखते हैं क्या खर्चा में समझ में आते हैं जो लिखे गए हैं, जरा ध्यान से। अगर मैं बोलता हूं direct employee wages and allowances etcetera, तो ये किससे कनेक्टेड है? वेजेस, डायरेक्ट ही लिखा गया है। प्राइमरी पैकिंग क्यू रैप के अंदर वो Q quality control, R research and development, Q wrap A administration connected to production, Q wrap P primary packing then scrap. Okay, तो ये प्राइमरी पैकिंग तो मैं खाली क्यू ही लिखता हूं, पूरा क्यू रैप लिखने से अच्छा। Research and development again Q वाला पार्ट, रिसर्च वाला, consumable, factory it is like indirect material, वो ऑयल ग्रीस वगैरह कंज्यूमेबल आपका। एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड आगे वर्ड लिखा है रिलेटेड टू प्रोडक्शन, तो क्यू वाला part. Selling expenses, selling and distribution, पहले क्या करने का, अगर एक आइटम है तो सारे पहले क्लासीफाई कर लेने का, फिर इजी होता है। Let's just classify royalty paid for production, डायरेक्ट एक्सपेंसेस रहेगा। अभी देखा था cost of website, selling and distribution and secondary packing, selling and distribution. तो क्लासिफिकेशन में कोई डाउट है कि ये क्लियर है?
क्लियर है।
क्लासिफिकेशन क्लियर है एक बार। ओके, घर पे भी एक बार वापस वो देख लेना क्वेश्चन, तो एक बार वो बैठ जाएगा दिमाग में। अब now there is a normal scrap, normally होता है 250 यूनिट्स का ऑफ डायरेक्ट मटेरियल, मतलब ये कहां से लेस होगा? स्क्रैप लेस फ्रॉम आरएमसी। याद रखना ये आपको आरएमसी में से लेस करना है। ओके चलो अभी देखते हैं इसके आगे। Which realized 5400 per unit, उससे कितना रुपया मिला? 5400, ये 250 यूनिट्स का मिल जाएगा आराम से answer. And the entire finished goods was sold. When I say this कि जितना भी बनाया पूरा बेच दिया, is there any closing stock? No opening no closing वैसे रहेगा। And you are required to prepare.
हो सकता है, ठीक हो सकता है।
नहीं है ना क्वेश्चन में, इसमें मतलब पूरे क्वेश्चन में कहीं पे ओपनिंग नहीं है फिनिश गुड्स का, तो वो तो है ही नहीं, ओपनिंग नहीं बोला तो नहीं, और क्लोजिंग भी नहीं आएगा बिकॉज प्रोडक्शन सेल सेम है। हाँ नाउ क्वेश्चन में क्या बोला है? Cost Sheet बनाओ जिसमें प्राइम कॉस्ट बता दीजिए, gross factory cost, factory cost, मतलब सिंपल एक पूरी Cost Sheet बना दो, वो टाइम पास है नीचे का डेटा। ठीक है, अभी Cost Sheet बनाएंगे। कैलसी पे if I tell you to calculate raw material consumed, अच्छा एक चीज ये ऐड करना है, सुनना, ये ऐड करना है, ये दोनों क्लोजिंग लेस करना है, एक चीज और लेस करना है, सेल ऑफ स्क्रैप। तो कैलसी पे देखो मैं 90 लाख
Forty three twenty nine.
हाँ, ठीक है, वो तो क्या है।
प्लस 44, ये जो भी बड़ा सा अमाउंट है, देखो अभी कैलसी पे आया नहीं तो भी ठुके, मुझे नहीं आता बहुत बार वो, बट ठीक है, पहला दो ऐड करना है, क्लोजिंग को लेस करना है और माइनस क्या करना है, ये 250 इंटू 5400। एक बार मैं यहाँ पे बता देता हूँ, देखो पहले ओपनिंग लिखा, ये लिखा, क्लोजिंग को लेस किया, फिर स्क्रैप लेस किया, तो 43 ये बन जाएगा 4329। अगर किसी एक को आया है तो ठीक है, नहीं आया तो टेंशन मत लो। हाँ वो क्या गलती से क्लोजिंग स्टॉक ऐड हो जाता है, याद रखना, उसको लेस करना होता है। You just understand the flow, कैलसी पे आया नहीं आया वो ठीक है, नाउ अंडरस्टैंड, ये मैं बाद में समझाता हूँ यूनिट्स वाला, थोड़ी देर पेशेंस रखो उसके लिए, यूनिट्स को बाद में। अच्छा सर इसके बाद क्या ऐड हो जाएगा, अभी मैं खाली हाईलाइट करता हूँ। डायरेक्ट लेबर, अभी तो डायरेक्ट लेबर अगर मैं ऐड करता हूं तो I will get what, prime cost. हाँ सॉरी सॉरी सॉरी, इस बार है, हाँ डायरेक्ट एक्सपेंस भी है, तो डायरेक्ट एक्सपेंस भी है तो उसको भी ऐड कर दूंगा तो मुझे प्राइम कॉस्ट मिल जाएगा। प्राइम कॉस्ट के बाद फैक्ट्री ओवरहेड किधर एक ही जगह पे है, हाँ फैक्ट्री ओवरहेड को ऐड कर दूंगा तो क्या मिल जाएगा, gross factory cost. Then add opening stock of WIP less closing stock of WIP, you will get net factory cost. फिर फैक्ट्री खत्म हो गई, फैक्ट्री के बाद क्यू रैप, तो क्यू रैप मतलब देखो प्राइमरी, अच्छा इसमें इंपॉर्टेंट है प्राइमरी पैकिंग क्या लिखा है, पर यूनिट। अभी हमें निकालना पड़ेगा हम कितने यूनिट्स पैक कर रहे हैं। अभी ये ध्यान से, हम कितने यूनिट्स बना रहे हैं। सबसे पहले हमारे पास ओपनिंग में 1000 यूनिट्स थे, मुझे खाली अभी ये वाला समझाना है। देखो ये वाला थोड़ा खतरनाक है, इधर वर्ड पर यूनिट लिखा गया इसीलिए, और इधर भी पर यूनिट लिखा गया, तो इसके लिए आगे बस मेहनत करनी पड़ेगी। अच्छा एक काम करो, what is raw material that went inside the machinery, 1000 opening में था, 49 और खरीदा, तो कहने से 48, uh, two, sorry, 250
Forty eight thousand two fifty तो बेच दिया ना।
माइनस 250 स्क्रैप हो गया, 48250
Got it.
Forty eight thousand.
Went inside the machinery, लेकिन 48250 में से सर आपका ये, अ, 250 खराब हो गया है स्क्रैप में, मतलब 48,000 बनाया और आपने पहले डब्ल्यू वाला काम भी खत्म किया रहेगा। ये जो मतलब ये तो फ्रेश जो स्टॉक इनपुट किया हम बोलेंगे, लेकिन ऑलरेडी कितना था ओपनिंग के अंदर 2000 आधा अधूरा पड़ा था, उसका काम भी कंप्लीट किया रहेगा, मतलब कितने यूनिट्स बना दिया रहेगा 50, 48 तो जो फ्रेश बनाया प्लस 2000 जो आधा काम था वो कंप्लीट किया रहेगा, लेकिन ये 48 में से पूरा नहीं बना है, 1000 स्टिल बाकी है। तो सब ये, ये समझ में आया या नहीं? 48,000 मैंने इनपुट तो किया है, प्लस 2,000 करना है जो ओपनिंग वाला कंप्लीट किया रहेगा, और माइनस वन बिकॉज उसमें से एक बाकी रह गया, तो 48 plus 2 minus 1, 49,000 units I have produced. Everybody got this? एकदम ध्यान से समझो एक एक चीज, नहीं है तो मुझे पूछो। 49 क्लियर है सबको? एक बार मैं इधर बता देता है, 49,000 इज योर प्रोडक्शन। अच्छा ठीक है, तो मैं अगर प्राइमरी पैकिंग निकालू, हमारा, मैंने वो एक एक वैल्यू नहीं बता रहा, लेकिन अगर मैं प्राइमरी पैकिंग यहाँ पे निकालू, किधर है ये, आ, ये 1440 एक यूनिट का है, तो 1440 इंटू 49,000 कुछ 7056 बड़ा सा एक अमाउंट आता है। देखो ये वाला जहां पे मिस्टेक, और इसको मैंने स्टार भी मार्क करके रखा है, wherever I feel you can commit mistake वो उसको मार्क करके रखा है, आपको ऐसा डाउट मतलब हो सकता है इसीलिए। अच्छा सर प्राइमरी पैकिंग को भी ऐड कर दिया, ठीक है, रिसर्च वाले को भी ऐड कर दो टोटल में, रिसर्च के बाद और एक एडमिन वाला भी ऐड कर दो, बस ये ऐड हो गया। अब ये सब ऐड होने के बाद you gonna get your cost of production.
Cost of production.
अच्छा सर, uh, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन हो गया ना, opening stock of finish goods, closing stock of finish goods नहीं है, तो यही आपका सीओजीएस बन जाएगा। और बेचते टाइम, uh, एडमिन एंड सेलिंग का खर्चा, जनरल एडमिन, तो जनरल एडमिन तो किधर नहीं है, सेलिंग तो है, एक है, uh, दूसरा है और तीसरा है, तीन तीन है। देखो समझा कौन से, एक तो ये 48 वाला और ये कॉस्ट ऑफ वेबसाइट और ये 225 टू क्या होगा 49,000। देखो तीन दिख जाएंगे, एक दो और ये तीन, और उसको ऐड करके कॉस्ट मिल जाएगा। पक्का? आई होप लिखने की जरूरत नहीं है, घर पे एक बार रेफर करोगे हो। हाँ क्या क्लोजिंग स्टॉक होता तो उसको, हाँ हाँ बिकॉज सेकेंडरी पैकिंग उसी पे लगेगा जो बेचा जाएगा, क्लोजिंग, हाँ ओके।
होता है तो वो भी एडजस्ट करते हैं ना नंबर ऑफ यूनिट्स, फिनिश गुड्स होता है तो वो भी एडजस्ट करते हैं ना सेकेंडरी पैकिंग का
अच्छा देन यहाँ पे लिखा गया है there is margin of 20% on sales, ऐसा कुछ समझ में आता है? Cost plus profit sales, margin is 20% on sales, मतलब कॉस्ट विल बी 80, और इफ इट इज 80, मेरे को नहीं आता वो सब, लेकिन आपको ये समझ में आता है, ये 20, ये 100, ये 80, तो cross multiply. If you are smart enough, it is, if it is 1/5 of sales, it is 1/4 on cost. But ठीक है, ये सब नहीं समझता तो ये ठीक है, मैं ऐसा करता है, उसमें मगजमारी नहीं चाहिए, ये ठीक है, cross multiply. Can I say we are done with this question? So it took around seven, 8 minutes exactly, we will say. Okay, so let's try to go for this question which is May 22 का है। क्लासिफिकेशन एक बार बता दिया है, तो जल्दी से जल्दी क्वेश्चन खत्म करते। इट, ये इतने टाइम में होगा कि आप घर पे भी इससे जल्दी नहीं होगा, मतलब इट विल टेक टाइम घर पे। एक बार हम फटाफट में गो थ्रू करवा देता हूं आपको। देखो सबसे पहले तो ध्यान से, ए लिमिटेड नाम की कंपनी है जो सिंगल प्रोडक्ट बनाती है, दिसंबर का महीना है, ठीक है, और कितना टन हमने बनाया है वो दे दिया है। मैं बोलूँ तो कुछ काम का नहीं है, बस काम का इतना ही है कि महीने का डेटा है और एक महीने में हमने बनाया 14560 टन्स करके, ठीक है। ये क्वांटिटी प्रोड्यूस दिया गया है, ये कभी आगे काम आएगा, कुछ क्लोजिंग वेजिंग दिया रहेगा तो। ये थोड़ा अलग सा अतरंगी क्वेश्चन है, जरा ध्यान देना, कुछ अलग अलग चीजें आएंगी, भले ही वहां पे लिखा गया बट ट्राई टू जस्टिफाई, हाँ ये इधर ही जाता है क्या। सबसे पहले वर्ड क्या लिखा गया है, रॉ मटेरियल कंज्यूम। पहले क्या करने का, सारी चीजों को क्लासीफाई करने का, फिर सॉल्व करने के लिए जाने का, पहले ऐसा लिख देने का। तो पहला RMC, sir power consumed, direct expense जिसको कॉस्ट ऑफ यूटिलिटीज बोलते हैं, पावर डीजल वगैरह, डीजल कंज्यूम मशीन चलाने के लिए power diesel, then direct wages worker को पे किया, देन ग्रेचुटी वर्कर को, वर्कर को जो दिया वो पेंशन ग्रेचुटी जो देना है, direct wages. Any confusion with this? अभी तक तो क्लियर है। आगे हायर चार्जेस, अभी ये देखना for H E M M, hire charges paid for H E M M, ये कुछ तो अलग सा मशीनरी है, तो it is a specific machinery. तो if hire charges are paid for specific machinery कहां पे जाएगा, डायरेक्ट एक्सपेंस। लेकिन आपको जानना हो कि एच ई एम एम क्या है, हालांकि एग्जाम में तुम्हारे काम का नहीं रहेगा, कुछ अलग सा एक स्पेसिफिक मशीनरी है, नॉर्मल नहीं, ये एक अलग मशीनरी लाया गया है जिसका वो चार्जेस, तो ये कहां पे जाएगा आपका, डायरेक्ट एक्सपेंस में जाएगा। लेकिन if you want to understand, देखा रहेगा या आपने जिसको हम जेसीबी या ऐसा कुछ बोलते हैं, the full form is heavy earth moving machinery and it is like this, we will say these are the machineries जिसको बोलते हैं। एक स्पेसिफिक लाया गया रहेगा कुछ काम करने से पहले वहां पे, तो ठीक है, that is a specific machinery which we bought, okay. But ये डायरेक्ट एक्सपेंस में जाएगा, याद रखना। कोई भलता ही मशीनरी का नाम देखा हो छोड़ो, मशीनरी ऑफ वो दिख रहा है ना, हायर चार्जेस ऑफ कुछ अलग ही मशीनरी है, direct expense, specific machinery, okay. Now hiring charges, अब ये स्पेसिफिक नहीं है, नॉर्मल कार है और आगे लिखा भी ऑफिशियल पर्पस, तो ऑफिशियल पर्पस मतलब office and administration. Reimbursement cost of, अभी इंस्टीट्यूट ने यहाँ पे एक चीज किया है, हमें वैसे ही करना है जब तक वो लोग सोल्यूशन चेंज नहीं करते। हमने कार भाड़े पे लिए वो खर्चा। दूसरा reimbursement of the diesel cost 20,000, ये भी किसका है, वो कार का, ये ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेशन। तो देखो एक तो दो खर्चे हुए, एक तो कार भाड़े पे लिया और एक डीजल का, टोटल मिला के कितने का खर्चा हुआ, 1 लाख रुपए का खर्चा हुआ। ओके नाउ अभी अगर मैं यहाँ पे देखूं तो मैं भी उसने व्हीकल दिया रहेगा, उसमें ऑलरेडी डीजल रहेगा, तो मैंने कार यूज किया तो मैंने कार का भी पैसा दिया और जो मैंने डीजल यूज किया उसका मैंने उसको रिम्बर्स किया, तो उसने बिल कितने का बनाया रहेगा, एक लाख का। अब उसके ऊपर hiring charge, the hiring of cars attracts GST on RCM. कुछ नहीं, इसको रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म बोलते, लेकिन नहीं समझा तो आगे टैक्स है फाइव परसेंट बस। वो आरसीएम का फुल फॉर्म समझे, अगर पता है जीएसटी तो बहुत अच्छी बात है। और एक है विदाउट क्रेडिट, तो when I से विदाउट क्रेडिट तो मिलने नहीं वाला, मतलब मेरा खर्चा है, without credit it means my cost.
तो ये मिलने नहीं वाला है वापस।
हाँ लेकिन प्लीज ये फाइव परसेंट एटी थाउजेंड पे नहीं निकलेगा, because when I make the payment the invoice will be eighty thousand for hire charges and आपने उसके अंदर का जो डीजल यूज किया उसके लिए ट्वेंटी और बिल एक लाख का बन रहा है उसके ऊपर टैक्स लगेगा। ये एक थोड़ा सा है जो आपको ध्यान रखना है। आप जीएसटी बीच में मत लाना, इंस्टीट्यूट ने ऐसा किया आपको इधर यही करना है। I don't want, अच्छा आपको जीएसटी के हिसाब से करना है, you can write the provision कि ये गलत है करके, but I don't want to discuss on that now. आप प्रोविजन वगैरह मेरे सामने मत लाना, हाँ पहले ही बता रहा हूं because आप लाओगे सामने इसीलिए। वो एटी थाउजेंड देखो इंस्टीट्यूट ने क्या, मैं बता देता हूँ एटी थाउजेंड, हाँ जो भी है, जब तक वो लोग चेंज नहीं करते मैं यही बोलूंगा आपको जो करना है एग्जाम में कर सकते हो। मैं स्टूडेंट हूं तो मैं ये लिख के आऊंगा, मैं पहले बता के रखता हूँ, मुझे पता है आर्ग्यूमेंट्स आएंगे बट मैं बता रहा हूँ यही करना है मुझे एज ए स्टूडेंट। तुम्हारी इच्छा है तुमको प्रोविजन लिख के आना है, नहीं नहीं ये गलत था वगैरह तो ठीक है, और फाइव परसेंट उसके ऊपर निकालना है एक लाख के ऊपर। ओके हाँ अरे हमने कार ली और भाड़े, अ, कार का पैसा इतना दिया, डीजल का इतना दिया, फिर एक लाख के ऊपर दिया, ठीक है, तो उसके ऊपर फाइव परसेंट दिया है, नथिंग, नो मेरे को कुछ डाउट भी नहीं चाहिए इसके ऊपर तुमसे, ठीक है, अभी आगे बढ़ जाओ। ओके जीएसटी के सर को पूछ सकते हो Cost Sheet में क्यों दिया है, क्योंकि टैक्स का पार्ट है, बट करना यही है because module में दिया है ना, तो ज्यादा आर्ग्यूमेंट नहीं। Okay okay, uh, now understand this. अगर हम, uh, यहाँ पे देखते हैं, uh, now understand this, तो हमने ये, uh, uh, ऑफिस एंड एडमिन का किया, ये फाइव परसेंट याद रखना डीजल और उसका ऐड करके, अन-, जब तक वो लोग सोल्यूशन चेंज नहीं करते it will be the solution. Okay if you want you can take the risk. Okay weighing bridge कभी सुना है? Maintenance cost paid for weighing bridge कहाँ पे सुना है?
मैंने अब अब जीएसटी में अभी सुना था वजन करेगा फिर।
हाँ ठीक है, तो अच्छी बात है। देखो ये ऐसा कुछ होता है कि मतलब जो ट्रक बाहर जाता है तो ट्रक आएगा तो उसका वेट निकाला जाएगा, लेटर से उसका वेट है, लेटर से that just understanding के लिए हंड्रेड केजी ट्रक का आते टाइम, फिर जाते टाइम उसका वेट है वन फिफ्टी केजी, हंड्रेड केजी की जगह पे तो फिफ्टी केजी लोड किया रहेगा ना। हाँ तो ये वेइंग ब्रिज देखो ऐसा होता है, वो जो मतलब वो ट्रक जाता है तो फिर उसका वो वेट निकालता है वगैरह, तो हमें पता चलता है कितना लोड का गया है गुड्स, ठीक है। आ, नाउ तो अपने लिए तो कोई इक्विपमेंट का नाम पता ही ना तो भी फर्क नहीं पड़ता, मेंटेनेंस कॉस्ट है ना, ठीक है। मेरे को वेइंग ब्रिज का है पता ही नहीं, लेकिन मैं आगे बढ़ता हूं। Use for weighing of final goods at the time of dispatch, तो ये कुछ खर्चा है जो डिस्पैच के टाइम पे हो रहा है। सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन नाम पता होना हो मशीनरी का, फिर भी बता दिया, लेकिन नहीं पता है तो भी अपना काम हो जाएगा। सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन सात हजार रुपया, क्लियर विद दिस। अभी एएमसी मतलब ये सबको पता है, मेरे को फुल फॉर्म लिखने की जरूरत नहीं है, एनुअल मेंटेनेंस कॉस्ट है ये। अब सीसीटीवी का फुल फॉर्म जरूरत नहीं, अपने को पता है सीसीटीवी क्या है, ओके, मेरे को भी नहीं पता, आपको भी नहीं पता, ओके। तो AMC cost of CCTV installed at weighing bridge. तो हमने वेइंग ब्रिज पे एक लगा के रखा है कि भाई जो भी लोडिंग अनलोडिंग वो बराबर हो रहा है नहीं, उसके लिए यूज फॉर वेइंग जो ये ठीक है, वापस वही ऊपर का लाइन चिपकाया है। देन एंड फैक्ट्री दो कैमरा से लगाया है हमने, एक फैक्ट्री में लगाया है और एक जब गुड्स डिस्पैच होता है ना वहां पे लगाया हुआ है। तो ये हाँ, तो एक छह हजार रुपए, ये छह हजार किसका है, पहले वाले का है वेइंग ब्रिज के इधर वाला, और दूसरा किसका है आपका फैक्ट्री वाला। अच्छा इधर जैसे पर मंथ का थोड़ा सा देखने का कि ऊपर का डेटा भी सारा एक महीने का था क्या, हाँ तो कोई टेंशन नहीं है। कभी कभी तुमको ऐसा घुमा देगा वो लोग, ऊपर Cost Sheet फॉर द ये रहेगा ईयर एंडेड और एक डेटा पर मंथ का रहेगा, तो थोड़ा सा ध्यान देने का। सर्विस Costing में ऐसा बहुत होता है, पर मंथ पर एनम ऐसा खेलते रहते हैं वो लोग। ओके नाउ यहाँ पे टीएडीए क्या है नहीं पता, फर्क नहीं पड़ता। आगे क्या है, सेल्स मैनेजर, तो सेल्स मैनेजर मतलब सेलिंग एंड, लेकिन टीए का मतलब है ट्रैवलिंग अलाउंस, डीए मतलब डियरनेस अलाउंस। लेकिन कुछ नहीं समझना तो डरने का नहीं, आगे पढ़ने का किसके लिए है, तुम्हारा काम हो जाएगा। कभी ऐसे कुछ अलग वर्ड दिखते तो जरा भी टेंशन मतलब अपना काम हो जाएगा उसके बिना भी, बट फिर भी it is a travelling allowance and dearness allowance करके। और बोलो
वो तो एनुअल मेंटेनेंस कॉस्ट लिखा तो सिक्स थाउजेंड डिवाइड होना चाहिए एनुअल
हाँ पर पर मंथ
बट एएमसी कॉस्ट
देखो मैं क्या बोलता हूँ, एनुअल मेंटेनेंस कॉस्ट है और ये पर मंथ का दिया है ना। अरे मतलब मैंने एएमसी निकाला है उसके लिए हर महीने इतना देना पड़ता है।
हाँ
इ-, अगर इधर नहीं लिखा होता ना पर मंथ तो हम बोलते वो बारह महीने का है एएमसी का, पर पर मंथ लिखा है मतलब एएमसी का ये पर मंथ का है वैसा, ठीक है। ओके तो इज इट क्लियर? अब एक एक करके फटाफट देखते हैं, Cost Sheet बनेगा तो देखो कैसे रहेगा। एक बार जस्ट आइडिया दे देता हूं कि कैसे क्या क्या आएगा तो याद आते जाएगा। आ, सबसे पहले अच्छा क्वेश्चन में ना एक और रिक्वायरमेंट है सर, पहला रिक्वायरमेंट है Cost Sheet बना के दो। ओके सर दे देंगे, मंथ का आपका दिसंबर का, और कुछ कुछ तो बोला है बाद में देखते हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, पहले जो आता है वो कर लेते हैं। पहली चीज अपने को क्या आती है, Cost Sheet आती है। ध्यान से सर, सबसे पहले डायरेक्ट मैं हाईलाइट कर दूंगा, ये हो गया तो मैं डायरेक्ट मटेरियल फिफ्टीन लाख ले लिया था। ओके उसके बाद दूसरा D direct wages, direct wages, direct wages, direct wages, इसको ऐड कर दिया। डायरेक्ट मटेरियल, फिर मैंने डायरेक्ट वेजेस को ऐड कर दिया। अच्छा डायरेक्ट वेजेस के बाद डायरेक्ट एक्सपेंस नाम का भी कोई चीज है क्या? हाँ। पावर के लिए कैसा करने का, थर्टीन थाउजेंड इंटू सेवन। डीजल के लिए वो चलेगा, तुम कैलसी पे अभी मत निकालो, चलेगा, तुम बस ध्यान दो किधर क्या आ रहा है, वो वैल्यू कुछ भी हो ऐड होके तो आने ही वाला है। पहले मटेरियल लिखा, फिर लेबर लिखा दो, फिर पावर मतलब डायरेक्ट एक्सपेंस में, हायरिंग चार्जेस ऑफ ये भी डायरेक्ट एक्सपेंस में आ गया, तो टोटल मिला के प्राइम कॉस्ट बन गया रहेगा ऊपर वाले पार्ट से। सर प्राइम कॉस्ट आ गया, फिर प्राइम कॉस्ट के बाद फैक्ट्री ओवरहेड। अच्छा एक ही चीज है, अठारह हजार, सोलह की अठारह हजार ना, अठारह हजार फैक्ट्री ओवरहेड है आपका। देखो एक बार फिर भी बता देता हूं इधर, अठारह हजार का फैक्ट्री ओवरहेड, तो आपको एक कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट, सॉरी वैसे आएगा क्या फैक्ट्री ओवरहेड ऐड करने के बाद, ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट, डब्ल्यूआईपी है नहीं तो फैक्ट्री कॉस्ट बन जाएगा, ऐड क्यू रैप है नहीं तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बन जाएगा, ओपनिंग क्लोजिंग फिनिश गुड्स है नहीं तो वही सीओजीएस बन जाएगा।
ग्रॉस हाँ।
मतलब एट द एंड यही तुम्हारा सीओजीएस बन जाएगा, बिकॉज अंदर का कुछ नहीं है। तो बेचते टाइम दो खर्चे, एडमिनिस्ट्रेशन जनरल वाला और सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन। तो अभी इधर तो सारा, हाँ एडमिन, पहले एडमिन बोलूं तो देखो ये दो एडमिन है और फिर ये बता दिया ये एक लाख पांच बनता है, eighty thousand, twenty thousand, total एक लाख, एक लाख के ऊपर फाइव परसेंट, तो टोटल एक लाख पांच हजार। देखो ये एक लाख पांच हजार का आ जाएगा। एक लाख पांच हजार के बाद सर ये सेवन थाउजेंड वो मेंटेनेंस कॉस्ट वेइंग ब्रिज का, वेइंग ब्रिज में सीसीटीवी कैमरा लगे गुड्स भेजते टाइम वाला है, सेंड करते टाइम, उसका छह हजार कैमरे का खर्चा और प्लस सेल्स मैनेजर का बिल, तो सात हजार प्लस छह हजार प्लस सोलह हजार, सात छह सोलह हजार, और बाद में टोटल मिला के कॉस्ट ऑफ सेल्स आ जाएगा। सर क्वेश्चन में सेलिंग प्राइस नहीं दी गई है तो cost sheet cost of sales तक ही आएगी, नहीं तो तुम सोचोगे किधर सेल्स नहीं दिया गया, तो नहीं दिया गया तो ठीक है कॉस्ट ऑफ सेल्स पे रुक जाने का, सेल्स का डेटा दिया है तो cost of sales plus profit is equal to sales बनेगा, पक्का दिमाग में जाता है। अच्छा सर आगे कंप्यूट, अब ये समझते ये क्या लिखा गया, अभी थोड़ा सर्विस Costing वाला नॉलेज काम में आएगा। Sir earning per man shift, earning, अभी अर्निंग का मतलब तुम सेल्स से जरा भी मत लाना, सेल्स का डेटा ही नहीं है, कंफ्यूज करने का टेंशन ही नहीं है इधर। अर्निंग मतलब बेचारा वर्कर कितना कमाता है, पर मैन शिफ्ट मतलब अगर मैं फैक्ट्री में जाता हूं, मैं बारह से आठ एक दिन काम करता हूं तो मुझे कितना रुपए एक शिफ्ट का मिलता है एक पर्सन को, समझा अर्निंग। अच्छा तो सर वर्कर की अर्निंग है ही कितनी, जरा देखते हैं, D W D W D W इतना ही है, तो जरा जरा टोटल मार लेते हैं, सिक्सटी फोर प्लस
One crore one zero eight point two.
One crore eight lakh twenty thousand.
हाँ one crore eight lakh twenty thousand.
Eight lakh
Okay sir इस फैक्ट्री के अंदर हमारे पास वर्कर है वन एटी, और सबसे पहले how many days are there, twenty six, तो अगर मैं इसको डिवाइड बाय ट्वेंटी सिक्स करूं तो एक दिन की अर्निंग निकलेगी, तो वन ये जो भी आए, ये जो भी है ये four one six one five three point eight five जो भी, लेकिन ये अर्निंग एक दिन का है, लेकिन कितने वर्कर का है, वन एटी लोगों को दिया जा रहा है, मुझे एक आदमी का निकालने का है, तो डिवाइडेड बाय वन एटी,
two three one two.
तो two three one two, okay that is one one, two three one two. थोड़ा सर्विस Costing याद आता है तो आप पैसेंजर किलोमीटर दोनों को मल्टीप्लाई करके डिवाइड करते थे, तो इधर भी आप मैन शिफ्ट बोल रहा है तो टोटल मैन शिफ्ट निकाल लो कि सर एक आदमी काम करेगा छब्बीस दिन में तो छब्बीस मैन शिफ्ट हो जाएंगी, वन एटी है तो वन एटी इंटू आप क्या कर दो ट्वेंटी सिक्स और उसको ही डिवाइड कर दो फिर ये वाले वैल्यू से एक साथ, ये वाले वैल्यू को ट्वेंटी सिक्स इंटू वन, ये समझता है क्या शॉर्टकट जो बोला तुमको, जैसे भी समझे आंसर वो ये फाइनल में जो भी आया अभी ये टू थ्री वन टू आना चाहिए, पक्का समझेगा? ओके सर आगे, सर आगे आउटपुट पर मैन शिफ्ट। अच्छा वी हैव मैन शिफ्ट कैसे, twenty six man shift is five one person, अगर वैसा या तो हाँ अगर ऐसे नहीं करना तो फिर एक एक करके डिवाइड। आउटपुट कितना है four five six, four five six zero divide by twenty six करूंगा तो मुझे एक दिन का आउटपुट मिलेगा, डिवाइड बाई एक सौ अस्सी लोग हैं तो डिवाइड बाई वन एटी करूंगा, 3.11। तो दो बार डिवाइड करो, एक बार 180 से डिवाइड करो तो, अ, सॉरी 26 से डिवाइड करोगे एक दिन का आउटपुट मिलेगा, एक दिन में 180 वर्कर्स है वहां पे, तो डिवाइड बाय 180, या तो ये दोनों को मल्टीप्लाई करके एक साथ डिवाइड कर दो मैन शिफ्ट, तो पर मैन शिफ्ट का आ जाएगा। Can I say it is easy? Understandable हो जाएगा, ठीक है। Even this question is done, it took around 12 point, मतलब 12 मिनट्स, ठीक है। तो चलो Cost Sheet का क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। RTP Nov 21 का एक्सपेंसेस आगे लिखे गए, but you should try to justify कि हाँ ये इधर ही जा रहा है, बराबर है क्या, देखते हैं। सर सबसे पहले रॉ मटेरियल कंज्यूम, ये कहां पे जाना चाहिए? आरएमसी, समझ, raw material purchase, GST paid under composition scheme. अच्छा सर जीएसटी क्रेडिट अवेलेबल है कि नहीं पता नहीं, लेकिन कंपोजिशन बोला मतलब क्रेडिट अवेलेबल नहीं है, तो ये आरएमसी में जाएगा, रिफंड नहीं मिलने वाला। Freight inward again RMC and trade discount received. हाँ बस इसको ये याद रखिएगा, इसको क्या करने का, माइनस, डिस्काउंट है, माइनस होगा। आप देखोगे उन्होंने वो जो मॉड्यूल में लिखा था उसी का एक फ्रेम करके दिया इधर, वैसा है। चलो अभी वर्कर को जो जो पैसा दोगे, ओके तो ये वाला तो हमने कर लिया। अभी वर्कर को तुम पैसा दोगे, अ, डायरेक्ट वेजेस, कंट्रीब्यूशन तुमने दिया वो भी डायरेक्ट वेजेस, वो ईएसआई में पीएफ में, बोनस दिया तुमने वर्कर को वो भी डायरेक्ट वेजेस, वर्कर को जो भी दिया अलाउंस, परक्यूजिट्स या जो भी बोनस, ट्रैवलिंग अलाउंस, जो वर्कर को दिया वो आपका direct wages. Then fees for technical assistance as good as royalty, direct expense याद आता है डायरेक्ट वेजेस के बाद, sorry amount paid for power and fuel direct expense, job charges. अच्छा this is one new item which is added which was not there. Job मतलब क्या होता है, एक होता है नॉर्मल प्रोडक्शन और एक जॉब Costing, अ, रहने देते हैं I think job. अच्छा सुनो, व्हाट इज जॉब Costing, एक छोटा सा आइडिया दे देता हूं। मान लो हमारी कंपनी ये पेन बनाती है, तो मेरा एज अ वर्कर मुझे क्या शुरुआत में मॉर्निंग में काम पता है मुझे क्या करना है, हाँ पेन बनाती है ना, तो मेरे को सुबह जाना है और बाद में वो आर्ट फैक्ट्री में जाना है और पेन बनाना है, इसको बोलते हैं नॉर्मल कंपनी, जो सेम यूनिट बनाती है, every product is same. But let us say कि अब मैं अगर एक गैरेज में वगैरह काम करता है तो गराज what ever you से गैरेज में अपन काम करते हैं, तो क्या मुझे पता है कि यही प्रॉब्लम आएगा और यही करना है? नहीं, प्रॉब्लम आएगा तो चलो हम विजिटिंग कार्ड प्रिंट करते हैं, तो I don't know क्या नाम से प्रिंट करना है। जब कस्टमर आएगा he will place the order, ऐसा ऐसा चाहिए, then I will make the product. It means when product is produced based on requirement of the customer, it is known as a job. कि ये जॉब अलग है, ये जॉब अलग है, that is a job Costing, जहां पे हर प्रोडक्ट अलग-अलग बनेगा, अलग-अलग रहेगा, सेम नहीं रहेगा। मैंने इसे पेन ही बनाने का काम है मतलब नॉर्मल, तो यहाँ पे जॉब Costing मतलब हम एक नॉर्मल काम कर रहे थे, अचानक से कस्टमर ने बोला ऐसा ऐसा करके चाहिए कुछ अलग special, that is a specific job, कुछ अलग रहेगा, वो हटके रहेगा, तो उसके लिए भी वो जो खर्चा रहेगा वो कहां पे जाएगा आपका डायरेक्ट एक्सपेंसेस, कुछ अलग। हम नॉर्मल पेन बनाते हैं, उसने बोला मेरे को इधर ये नाम लिख के चाहिए, थिकनेस बढ़ा करके दो या what ever it is, तो उसके लिए जो जॉब वर्कर्स अपॉइंट कराए गए प्रिंटिंग के लिए, that is direct expense. Clear with this? तो जॉब चार्जेस वाला पार्ट। अच्छा, stores consumed is as good as indirect material, कहां पे जाएगा? फैक्ट्री ओवरहेड, याद रहेगा। ओके, डेप्रिसिएशन कहां कहां पे देखने का? फैक्ट्री मतलब फैक्ट्री में है, Office. Plant and machinery भी कहाँ पे रहेगा? फैक्ट्री में, factory overhead. Now salary paid to supervisor, supervisor कहाँ पे होता है? फैक्ट्री में, फैक्ट्री ओवरहेड आ जाएगा। Repairs, plant and machinery factory में है। सेल्स, सॉरी सेल्स, हाँ सेल्स ऑफिस बिल्डिंग, तो अभी ऑफिस से वर्ड सेल्स ऑफिस मतलब बेचने का काम है उनका, सेल्स ऑफिस मतलब बेचने का काम है, नहीं तो तुम बोलोगे आधा इधर आधा इधर डालना है, नहीं, सेल्स ऑफिस मतलब main objective is to sell, तो बेचने वाला है।
फर्स्ट वर्ड देखने का।
और एक रहेगा अकाउंटिंग वाला ऑफिस जहां पे एडमिनिस्ट्रेशन वाला पार्ट होगा। Vehicles use by director, office general, अगर वो सेल्स डायरेक्टर होता तो selling and distribution, normal director बोलेंगे तो जनरल बोलेंगे। क्लियर रहेगा? ओके, ध्यान दो यहाँ पे। इंश्योरेंस प्रीमियम, अभी पहला plant and machinery, plant and machinery होती किधर है? फैक्ट्री में, फैक्ट्री बिल्डिंग वो भी फैक्ट्री का ही पार्ट है, तो factory overhead. Expenses paid for quality control, Q आपका क्यू, रिसर्च एंड डेवलपमेंट क्यू आपके अंदर वो आर वाला पार्ट है, research and development. Expenses paid for administration, administration which is connected to production of factory है। अभी बस एक ही चीज है जो आपको धोखा दे सकते हैं, यहाँ पे आप एग्जाम में मिस्टेक कर सकते हो, बहुत ज्यादा हाई चांसेस है। ओके, when I से मैनेजर, तो मैनेजर मतलब आपका कहीं पे एडमिन या वैसा हम बोलेंगे, लेकिन वो administration which is connected with production, यहाँ पे एक मिस्टेक होगा या फिर पता नहीं वो लोग ने अभी वो किया है वैसा, अदरवाइज ये एक्चुअली आपका फैक्ट्री ओवरहेड का पार्ट बन सकता है प्रोडक्शन मैनेजर। बस ये एक जगह पे वो लोग ने किया है तो we have to remember like that, that is okay, otherwise I feel it should be part of factory overhead only, but they justification can be given. Production manager, तो मैनेजर मतलब एडमिन वाला काम संभाल रहा है, और प्रोडक्शन मतलब administration which is connected to production.
हाँ, वो
तो ओके, हाँ, तो क्यू रैप वाला स्क्रैप वाला, तो यहाँ पे ध्यान देना है। तो क्यू के अंदर हम एक लिख देंगे, तो इसके अंदर एक एग्जांपल और आपका ये एडमिनिस्ट्रेशन, ये कौन सा है आपका? कनेक्टेड टू प्रोडक्शन, दिमाग में फिट बैठेगा, ये एक अलग से मैं एक नोट में लिख दूंगा तो याद रहेगा ये वाला पॉइंट फिर। अच्छा, उसके बाद कौन सा है आपका? फाइनेंस अकाउंट्स, तो ये तो ठीक है, और सेल्स बोला मतलब selling and distribution. The only part जो थोड़ा डिफिकल्ट था कौन सा था? वो प्रोडक्शन कंट्रोल वाले का, production control manager. Salary paid to general manager, office and administration. Packing cost की बात करते हैं, प्राइमरी वाला क्यूरैप में जाएगा और रीडिस्ट्रीब्यूशन वाला सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में।
तो
बोलो,
वो प्रोडक्शन कंट्रोल और वो एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ फैक्ट्री वर्क, वो दोनों उसी का administration expenses related to cost of production.
नहीं समझा नहीं, मतलब कौन सा?
वो एक्सपेंसेस पेड फॉर एडमिनिस्ट्रेशन और वो प्रोडक्शन कंट्रोल दोनों दोनों
ये भी एडमिन वाला है, एडमिन कनेक्टेड टू प्रोडक्शन, ये भी एडमिन कनेक्टेड टू प्रोडक्शन, हाँ दोनों भी, दोनों भी। देखो 138 एंड 4 लाख एट, स्टिल एक बार मैं बता देता हूँ जिससे ऐसा लगे, हाँ कैसे कुछ अभी में बात नहीं हो रही। देखो ये दो है, एक प्रोडक्शन मैनेजर और ये एक एडमिन, ठीक है, वो दोनों उसमें, हालांकि वो नहीं, it it can be a part of factory overhead, but ठीक है, I always align our solutions with ICAI भाई, क्योंकि एग्जामिनर के पास ये होगा। डन। हेलो, ध्यान दो जरा इधर।
अच्छा इंटरेस्ट को क्या करना होता है, ये भी थोड़ी देर के लिए रहने दो, ये इग्नोर करना होता है हमेशा। Ignore, it is a finance cost, तो ये इग्नोर करना होता है। ओके आगे अब हाँ चलो पहले मैं बताता हूँ इग्नोर करना होता है, दूसरा मैं समझाऊँगा आगे क्या है। Auditor, legal adviser, independent director, तो ये सारे ऑफिस वाले पार्ट है। सेक्रेटरी या जो भी लिखा रहेगा, अभी सेक्रेटरी नहीं है इधर, लेकिन auditor, legal adviser, independent director, ये सारे आपके ऑफिस वाले हैं। बोलो
सर ये भी इग्नोर ही करना है तो कंपनी का
क्या? हाँ तो ऑफिस का पार्ट है ना,
पर एक प्रोडक्ट से रिलेटेड थोड़ी रहेगा।
तो वैसे तो अकाउंटिंग भी कौन सा एक प्रोडक्ट से करें, मैंने थोड़ी ये बोला कि एक प्रोडक्ट से कनेक्टेड है। तो मैं समझाता हूँ कि कौन से खर्चे क्यों नहीं लिए जाते। That is done in reconciliation, but ठीक स्टिल आई विल एक्सप्लेन चाहिए तो। ओके, बट ये खर्चे हो रहे हैं ना ऑफिस में। Then payment for maintenance of website, selling and distribution website है तो बोनस, बोनस, लेकिन खाली बोनस देके डायरेक्ट वेजेस मत लिखो, बोनस सेल्स स्टाफ है तो सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन। ये स्टॉक है, ओपनिंग वाला है, क्लोजिंग वाला है जो आरएमसी में आएगा, और ये मेरे को आपको पता ही है डब्ल्यू पे फिनिश गुड्स है तो किधर आएगा, right. Hello, now amount, uh, realized by selling of waste generated during manufacturing process, during, ये क्यूरैप वाला है, स्क्रैप ऑफ मटेरियल वर्ड नहीं लिखा गया है, ये ड्यूरिंग प्रोडक्शन है, खाली स्क्रैप ऑफ मटेरियल वर्ड लिखे दिखाई देगा ऑफ मटेरियल तो ही वो रॉ मटेरियल कंज्यूम। कहने से Cost Sheet बन जाएगा, मतलब इफ क्लासिफिकेशन इज डन, बस इसमें ढूँढने का थोड़ा ध्यान से, मतलब इधर आरएमसी खत्म नहीं होता, इधर ओपनिंग क्लोजिंग भी उसका है, इधर जो आपको देखना है कि ये ओपनिंग है और ये क्लोजिंग है, और अगर स्क्रैप वाला होता तो वो भी आ जाता, लेकिन ये क्यूरैप वाला है, ऑफ मटेरियल वर्ड नहीं लिखा है स्क्रैप के अगेंस्ट।
नीचे तो
देन लेबर के लिए भी ये लेबर के लिए आ जाएगा, फिर लेबर में कैसा है कि देखना पड़ेगा फिर आपको, फिर आपको फिर डायरेक्ट एक्सपेंस ऐड किया, फिर फैक्ट्री में क्या क्या आता है तो ये लिखने का, फिर एक ये लिखा, फिर ये लिखा, तो थोड़ा मेहनत वाला काम होगा, जरा ध्यान से। ये एक ऐसा वाला क्वेश्चन चाहिए तो एक आधा घर पे थोड़ा प्रैक्टिस के लिए कर लेना, एक ही क्वेश्चन कोई भी, क्योंकि जिसमें ज्यादा आइटम है ना वहाँ पे आप लिखने में मिस्टेक करोगे, तो थोड़ा एक प्रैक्टिस होगा कहाँ पे क्या मिस्टेक हो रहा है। Done, can I से we are done with this finance वाला। अच्छा हाँ, एक चीज और बोलनी बाकी थी, देखो क्या बोलना बाकी था, इंटरेस्ट, ये लो, अ, इंटरेस्ट इधर लिया है क्या, ये गलत किया है, ये टाइपिंग एरर है, रहने दो। अच्छा जीएस कंपोजिशन स्कीम के बारे में बताया कि क्रेडिट नहीं मिलता, कम-, ठीक है वो पता है तुमको, बट फिर भी एक बार बता दिया। इंटरेस्ट ये लोग ने गलती से ऐड किया, ये मत ऐड करना तुम, ये लोग ने स्पेसिफिकली मॉडल में नोट भी दिया है, देखो मैं बता देता हूँ कौन सा खर्चा नहीं आएगा, ये अपना रहेगा बोलना, बट ठीक है। इंटरेस्ट एंड क्या लिखा गया है, अदर फाइनेंस। अभी इसको पढ़ते हैं, देखते हैं क्या लिखा है। Interest If I read, uh, including any payment in the nature of, uh, interest for use of non equity fund, मतलब डिबेंचर वगैरह, उनको इंटरेस्ट देना पड़ता है और इक्विटी वाले को नहीं देना पड़ता ना, उनको डिविडेंड देने का होता है। हाँ, एंड इंसिडेंटल कॉस्ट, अगर आपने नॉन इक्विटी मतलब डिबेंचर वगैरह से पैसा लिया है तो या बैंक से लोन लिया है तो उसके ऊपर इंटरेस्ट देना पड़ेगा। Interest and finance charges are not included. फिर इधर नॉट बोल के पता नहीं उनको क्या इच्छा हो जाती है, इधर ऐड कर दिया, वो गलती से ऐड किया, तुम हमेशा इग्नोर करो। इंटरेस्ट दिखा तो क्या करने का, इग्नोर करने का। वो गलती से ये वाले सोल्यूशन में लोग ने गलती से ऐड कर दिया है और वही लिखा गया। देखो इधर भी वर्ड क्या लिखा गया, ऐसा भी नहीं कि इक्विटी लिखा गया, इक्विटी पे आता ही नहीं इंटरेस्ट। वर्ड क्या लिखा गया, नॉन इक्विटी, तो कहाँ आता है, वही तो लिखा है कि नॉन इक्विटी वाले को क्या करने का, इग्नोर करने का। अभी मॉडल में रीड कर रहा है, वो गलती से ऐड हुआ है, वो एक आधे ऐसे एक दो एक दो जगह पे गलती आए मॉडल से, तुम इंटरेस्ट को इग्नोर करना, तुम कंफ्यूज मत होना। So we are done with this question.
Sir government ने grant
Now let us start with the question जो RTP May 21 में पूछा गया था Cost Sheet का। Let's have a look, देखते हैं। सबसे पहले लिखा गया रॉ मटेरियल परचेज। ये अमाउंट भी अमाउंट छोड़ो तुम, वो तो तुम लिख ही दोगे, तुम बस ध्यान दो खर्चे पे और वो किधर जा रहा है। वो अमाउंट तो ठीक है ना, जो भी रहेगा क्वेश्चन वो तुमको लिख देना है बाद में। Sir raw material purchase RMC में जाएगा, बस जस्टिफाई करो कि हाँ ये समझ में आता है। फ्रेट इनवर्ड, हाँ उसको लाते टाइम का RMC, wages paid to factory worker direct wages, royalty paid for production direct expense, royalty जो दिया, power and fuel direct expense, job charges direct expense, अभी अभी वो दिमाग में अपन ने किया था पहले वाले क्वेश्चन में, क्लियर रहेगा।
ये
Stores indirect material, factory overhead, depreciation, office because office building का है। नाउ रिपेयर्स किसका है, प्लांट का तो फैक्ट्री ओवरहेड, और सेल्स वाले का है तो सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन। क्लियर होते जाता है ऐसा, मतलब इवन बिफोर सॉल्यूशन देखने से पहले हाँ की है। इंश्योरेंस, प्लांट एंड मशीनरी का तो फैक्ट्री, फैक्ट्री बिल्डिंग मतलब फैक्ट्री, क्वालिटी कंट्रोल तो क्यूरैप में क्यू वाला पार्ट, एंड रिसर्च मतलब आर वाला पार्ट क्यूरैप के अंदर।
सर
Then pollution control equipment factory, because अभी अभी थोड़ी देर पहले बताया था वो पोल्यूशन कंट्रोल अपना फैक्ट्री में लगाया रहेगा, factory overhead. Salary paid to sales वाला, selling and distribution, general manager office वाला, पैकिंग प्राइमरी वाला है तो क्यूरैप वाला, और अगर रीडिस्ट्रीब्यूशन वाला है तो सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन वाला। देन डायरेक्टर हो तो ये आपका ऑफिस, बोनस है लेकिन किसको है, sales staff, that is selling and. अगर आप नोटिस करोगे पहले वाला और ये क्वेश्चन ऑलमोस्ट सिमिलर है, थोड़ा थोड़ा ऑलमोस्ट मतलब 80-90% सेम है। Then raw material, raw material, then आपका W I P, W I P, finish goods, finish goods, और ये scrap and waste generated during 48, almost पूरा सेम है वो। And I expect this question in your examination May 23 के अंदर, तो प्लीज एक बार अच्छे से करके जाओ। Even this is done in around 2 minutes, 2 minute में हो गया क्वेश्चन एक बार, बिकॉज पहले का जैसा ही था तो बस एक बार बता दिया आपको, एक बार गो थ्रू करवा दिया। तुम घर पे मत सॉल्व करना, एक बार खाली चीजें देख लो। हाँ स्टार्ट करते हैं इलस्ट्रेशन 3 जो आपके मॉड्यूल के अंदर है, 2 मिनट में खत्म करते हैं। देखो रॉ मटेरियल कंज्यूम मतलब आरएमसी। हाँ, तुम ये वाला आंसर देख के मत बोला करो, तुम उधर पढ़ के फिर सोचा करो। हाँ, जीएसटी पेड और आगे क्या लिखा है, एलिजिबल, मतलब क्रेडिट मिल जाएगा, रिफंड मिल जाएगा, इग्नोर, रिफंड मिलने वाला है। Freight inward RMC, freight outward selling and distribution, outward है तो वेजेस, डायरेक्ट वेजेस, कंट्रीब्यूशन है तो ये, हाँ, और ये production bonus direct wages, because ये बोनस आपका वर्कर के लिए। देन रॉयल्टी है, पावर एंड फ्यूल है, और ये मोल्ड। अच्छा, लेकिन इसमें एक पॉइंट है जहां पे आप मिस्टेक करोगे, जरा सा ध्यान से, यहाँ पे एक ही चीज नहीं है इसलिए क्वेश्चन कर रहे हैं। यहाँ पे जो कॉस्ट ऑफ मोल्ड है, आप बोल दोगे कि मोल्ड मतलब हाँ, अभी भी मैंने समझा था डायरेक्ट एक्सपेंस में आएगा करके, लेकिन सर इसकी ये जो खर्चा है ना, इसकी लाइफ दो साल है और हम Cost Sheet बना रहे हैं फॉर द ईयर एंडेड, तो हमें एक ही साल का निकालना है, तो eight lakh ninety six thousand divided by two, because हमें एक साल का डेप्रिसिएशन चाहिए। Cost Sheet एक महीने की बनती तो डिवाइड बाई ट्वेंटी फोर होता, ट्वेंटी फोर मंथ्स, तो एक महीने का आता। आ, एक सेकंड, कैलसी पे पहले eight lakh ninety six divide by two निकालो, दो,
Four forty eight.
तो that will appear like this, four lakh forty eight thousand. ये दिस इज योर सोल्यूशन। तो जरा सा ध्यान देना, ऐसा एक दो मिस्टेक होता है फिर वो बाहर आके पता चलता है। ओके, तो जरा ध्यान देना, ऐसा कुछ वर्ड लिखा रहेगा ब्रैकेट में। जॉब चार्जेस, ये तो अभी तीसरी बार आ चुका है, तो अभी तो एग्जाम में आया तो गलती नहीं होना चाहिए, डायरेक्ट एक्सपेंस में आएगा जॉब चार्जेस। वो ये वर्कर वर्ड देख के तुमको लगेगा कि आपको डायरेक्ट लेबर में लिखना है, बट वो स्पेसिफिक लेबर है, मतलब एक स्पेसिफिक के लिए आया था वैसा, तो डायरेक्ट एक्सपेंस में बोला गया, तो ठीक है ना। एक बार बता भी देता हूँ, चलो इधर आ, देखो जॉब चार्जेस एट लाख, ये आपका कहाँ पे आ गया, डायरेक्ट एक्सपेंस में। ये, ये स्पेशल वर्कर्स बुलाए गए थे। Okay, now stores consume, factory overhead, depreciation खाली कौन सी चीज किधर है, फैक्ट्री तो फैक्ट्री में, ऑफिस वाला ऑफिस में, प्लांट भी फैक्ट्री में होता है, डिलीवरी वैन सेलिंग के लिए यूज होता है। देन सुपरवाइजर फैक्ट्री में रहता है, लेकिन याद रखना अगर ऐसे लिखा है production manager salary, production control, तो वो क्यू रैप वाला वो एडमिनिस्ट्रेशन, मैनेजर मतलब वो एडमिनिस्ट्रेशन है और प्रोडक्शन मतलब एडमिनिस्ट्रेशन कनेक्टेड टू प्रोडक्शन, तो क्यू रैप के अंदर आएगा वो। Okay, repairs and maintenance paid for, तो अगर आप देखोगे repairs and maintenance paid for, ये फैक्ट्री ओवरहेड, सेल्स वाला सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन, डायरेक्टर वाला office, okay, insurance premium, plant वाला ठीक है, फैक्ट्री वाला भी ठीक है, फैक्ट्री में ही जाएगा प्लांट, ये दोनों। लेकिन यहाँ पे आप मिस्टेक करोगे शायद stock of raw material and WIP, तो जो भी स्टॉक होता है हमारा उसका हमने इंश्योरेंस निकाल के रखा है, रॉ मटेरियल डब्ल्यूआईपी जो पड़ा होता है, तो अभी देखो ऑब्वियस सी बात है, ये तो अभी नहीं तो तुम बोलेंगे आरएमसी में जाएगा, लेकिन पूरा तो रॉ मटेरियल का नहीं है, डब्ल्यूआईपी वैसा नहीं रहेगा। अगर जो भी इंश्योरेंस कॉस्ट रहेगा, जो भी गोडाउन के अंदर स्टॉक है, वो भी आपका कहाँ पे आएगा, हमें शायद रखना फैक्ट्री ओवरहेड में आएगा, पर चांसेस है मिस्टेक होगा। मिस्टेक कब होगा, खाली इतना लिखा होता insurance of that stock of raw material, तो मिस्टेक हो जाता आपसे, आप आरएमसी में भेज देते। ऑलवेज रिमेंबर, अगर आपको कोई भी स्टॉक है जो गोडाउन के अंदर है, उसका इंश्योरेंस है, और ये बेचते टाइम ये रॉ मटेरियल का और डब्ल्यूआईपी का बोला है, तो where will you write this? Factory overhead में आप लिखोगे इसको, ध्यान देना। वैसे बोला नहीं है, बट अगर ऐसा लिखा होता कि जो गुड्स वेयर हाउस में है तो उसको लेके कुछ भी, हाँ वी कुड हैव सेड कि it is for sales purpose, तो सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में आ सकता। अगर ये रहेगा तो कहां पे आएगा? फैक्ट्री ओवरहेड में। Okay, expenses paid for quality control Q, then again quality वाला Q, then research and development R वाला वो क्यू रैप के अंदर, पोल्यूशन कंट्रोल इक्विपमेंट फैक्ट्री, ये भी एक बार इतनी बार रिपीट हुआ है कभी बैठ जाना चाहिए दिमाग में। Then, uh,
Wages paid for administration.
then I can say that, uh, wages paid for admin, uh, लेकिन एडमिन कहाँ पे? फैक्ट्री वाला, तो रिलेटेड टू प्रोडक्शन। अगेन वापस प्रोडक्शन कंट्रोल वाला है तो फैक्ट्री में नहीं भेजने का, क्यू रैप वाला है, मतलब दो तीन बार रिपीट हुआ है तो दिमाग में बैठेगा। फाइनेंस या सेम ही है, फाइनेंस बोला तो ऑफिस, सेल्स वाला बोला तो selling and distribution, general manager मतलब ऑफिस, पैकिंग में प्राइमरी है मतलब कॉन्टेक्ट का ये क्यू रैप वाली, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन अगर रिडिस्ट्रीब्यूशन है, वेजेस पेड फॉर डिस्ट्रीब्यूशन के लिए वेजेस दिए है, selling and distribution, auditor, legal adviser, independent, office office office, bonus paid to sales staff बेचने के लिए, selling and distribution. Then again ये आपको पता है तीन स्टॉक है, आरएमसी के लिए ध्यान रखने का, नीचे आके पहले देखने का पड़ा हुआ है opening closing, and amount realise by sale of ये क्यू रैप वाला है बिकॉज स्क्रैप ऑफ मटेरियल नहीं बोला है तो ये नॉर्मल स्क्रैप है जो क्यू रैप में से माइनस होगा। Almost same question, it took around again for 5 minutes to solve this and that is understandable. हाँ, सबसे पहले आप जब भी मॉड्यूल देखोगे दो तरह के क्वेश्चन होते हैं, एक जो इलस्ट्रेशंस होते हैं, जैसे ये क्वेश्चन के ऊपर क्या लिखा गया था इलस्ट्रेशन, और उसके बाद है ना मॉड्यूल में चैप्टर के एंड में होता है आपका टेस्ट योर नॉलेज, और टेस्ट योर नॉलेज में प्रैक्टिकल क्वेश्चन होते हैं, वहां पे वो लोग फिर कुछ नंबर नहीं देते, ये ऐसा ही रहेगा। तो ऐसा कुछ भी नहीं बोला मतलब ये टेस्ट योर नॉलेज का क्वेश्चन है, और अगर इलस्ट्रेशन लिखा है मतलब मॉडल का वो इलस्ट्रेशन वाला, आरटीपी है तो मैं लिख के रखूंगा आरटीपी का है करके। ओके, तो ये PDF will be provided, please do refer this day before exam वगैरह एक बार देख लीजिएगा। ओके, एंड चाहिए तो आई विल मेक अगेन एक शॉर्ट वीडियो बनाइए, उसमें ये दूसरे सारे खर्चे के एक लिस्ट बना के वो भी रिवाइज करवा के 20 मिनट का बना दूंगा, तो वो हो जाएगा। देखो जरा इधर, अभी कहने से ये रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड, ये, अ, ये स्टॉक का तो मेरे को कोई टेंशन नहीं लेना है। आगे रॉ मटेरियल परचेज मतलब कहां पे आरएमसी, देन जीएसटी के बाद आईटीसी अवेलेबल, इग्नोर मतलब इनपुट टैक्स क्रेडिट रिफंड मिल जाएगा, इग्नोर करो। Wages direct, expenses paid for utilities, अब ये कंफ्यूजन होगा, यूटिलिटीज मतलब पावर एंड फ्यूल वगैरह उसका मतलब ये कौन सा आएगा डायरेक्ट एक्सपेंस। ऑफिस वाला ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेशन, ट्रैवलिंग वाला ऑफिस का है, लेकिन सुनो ट्रैवलिंग अलाउंस ऑफ सेल्स में नहीं है, नहीं तो सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में जाता। ट्रैवलिंग अलाउंस ऑफ आपका ऑफिस स्टाफ है तो कहां पे आएगा ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेशन, सेलिंग का है। इंपॉर्टेंट चीज, क्या आपने ओवरहेड्स में कभी एमएचआर किया है? मशीन आवर रेट। हम क्या करते हैं ओवरहेड्स को रिकवर करने के लिए एक चीज निकालते हैं मशीन आवर रेट, जो लास्ट अटेम्प्ट में आ चुका था तो आपके एग्जाम में आने के चांसेस कम है, और वैसे भी आपका वो थोड़ा हिला हुआ ही रहेगा, वो थोड़ा दिमाग खराब होता है उसके अंदर।
कंसेप्ट कुछ कभी कभी ड्यूरेशन में, ठीक है।
हाँ।
अभी इधर ध्यान दो, नहीं तो रहने देते हैं। Machine hours work 21,600 and machine hour rate is 8। ये इंटू करके जो खर्चा आएगा वो फैक्ट्री ओवरहेड बन जाएगा, because generally you will say factory overhead divided by machine hours, तो एक रेट निकलता है। तो ओवरहेड कैसे निकलेगा? मल्टीप्लाई करके ना। अरे लाइक समझ गया ये, तो ये पर आवर का खर्चा है और ये इतने आवर्स है, तो ये फैक्ट्री ओवरहेड आ गया। यूनिट प्रोड्यूस, यूनिट सोल्ड। अच्छा, इससे मुझे क्लोजिंग स्टॉक मिल जाएगा।
क्लोजिंग स्टॉक मिल जाएगा।
Was there any opening stock? नहीं, एक सेकेंड, हाँ ओपनिंग स्टॉक भी है 10,000।
यस है ना,
तो चलो, तो, अ, हाँ, तो 10,000 ये डेबिट में आ गया, और तुमने बनाया कितना 1,94,000 और बेचा कितना 1,60,000।
चौंतीस है, चौवालीस
सो 1,94,000 plus 10 minus 1,60,000, closing will be कितना 44,000।
फोर्टी फोर।
ये वर्किंग है इधर। ये कब काम, अभी आप ये क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यूएशन कैसे करोगे एक बार बता देता हूं, इधर सुन लो। Uh, even though you know that, but closing stock के वैल्यूएशन के लिए ध्यान देना, ये तुम्हारा खर्चा है और ये खर्चा कितने यूनिट्स के लिए जो तुमने बनाए हैं 1,94,000। तो क्या नहीं इसे अभी यूनिट्स का डेटा है, मतलब ये सारी चीजें डिवाइड बाय हो जाएंगी, डिवाइड बाय 1,94,000, तो आपको सीपीयू मिल जाएगा। याद है ऐसा?
यस।
ओके सर। उसके बाद ये सीपीयू तो मिल गया सर। अभी आगे यहाँ पे जब मैं क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू निकालूंगा, मैं ऐसे निकालूंगा ये वाला खर्चा, तो ये एक यूनिट का सीपीयू आ गया। तो मेरे पास क्लोजिंग स्टॉक में कितने यूनिट्स है, एक सेकेंड, 44। तो 44 की वैल्यू क्या होगी, एक यूनिट की वैल्यू 94.73 है जो इस साल बनाया है। बोलने की जरूरत है कि याद है? डन। तो सर ये क्वेश्चन, इसमें सेल्स बिल्स का डेटा भी है क्या किधर? हाँ, प्रॉफिट इज, uh, 15% ऑन सेल्स। कहने से हो जाएगा ये, nothing complicated as such. Yes, so we are done with this question. Again it took around just 3 minutes.